नमस्ते प्यारे दोस्तों, आगे हम एक नया मेडिसिन के बारे में बताने के लिए, ठीक ना? और ये ऐसा है जो कि आपको हर पल खरीद कर रखना चाहिए मतलब हमेशा आपको अपने घर में रखना चाहिए, क्योंकि है ही ऐसा ये, ठीक ना? ये मूव का स्प्रे है, ठीक ना? ये मूव का स्प्रे आप देख रहे होंगे, और ये कहाँ कहाँ यूज़ आता है आप ये जानते होइएगा। पहले बट हम आपको इसका प्राइस दिखाते हैं। एक सौ सत्तर रुपया है, बट अगर आप neodeal में आते हैं तो 157 में ही मिल जाएगा आपको। बट अगर आप आसपास की किसी दवाई दुकान से लेते हैं या आपके कोई किराना स्टोर वाले बेचते हैं तो आपको 170 में ही देंगे वो। इसलिए आप जरा neodeal आ जाइएगा और खरीद लीजिएगा यहीं से ही। और ये चीज कोई सीजनिंग चीज नहीं है, ये आपको हर समय और हर महीना कहिए या हर सीजन कहिए, कहने का अर्थ यह है कि सब दिन सब दिन ही आपको रखनी चाहिए अपने घर में। मूव स्प्रे का काम क्या है वो देखिए, जैसे कि चोट लग गया आपको या कहीं मोच आ गया आपको, तो वहाँ आप स्प्रे मारिए और वो दर्द मात्र पांच से छह सेकेंड में खत्म हो जाएगा। देखिए स्प्रे ही क्यों हम आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि लिक्विड रहता है ना, ये थोड़ा जल्दी काम करता है। बट अगर आप इसका क्रीम यूज करते हैं पेस्ट वाला, तो थोड़ा सा लेट काम करता है, बट करता है, ये हम नहीं कहेंगे कि नहीं करता है, करता है। बट आप मूव का स्प्रे अगर यूज करिएगा तो ये थोड़ा जल्दी जल्दी काम करेगा। अब जैसे घर वाली आपका अगर काम करते होंगे तो थोड़ा सा मोच आ गया, तो फिर क्या करिएगा उस टाइम आप? तो ये अगर मूव स्प्रे रहेगा तो वो अकेले भी मार लेंगे। या मान लीजिए आपके घर में बच्चे हैं, खेलते खेलते चोट लग गया, तो क्या कीजिएगा फिर आप? तुरंत तो डॉक्टर साहब को बुला नहीं न लीजिएगा। तो आप क्या कीजिएगा उस टाइम, मूव स्प्रे आपके पास रहेगा तो थोड़ा मार लीजिएगा। या आप ही कोई काम करते हैं, थोड़ा सा चोट आ जाए या मोच आ जाए तो आप क्या करोगे? तुरंत कुछ नहीं कर सकते आप। इसलिए आप स्प्रे रखिए, मूव स्प्रे या अदर भी किसी कंपनी का रख सकते हैं। और अगर चोट आ जाए तो आप तुरंत मार दीजिए, मात्र दो से तीन सेकेंड में दर्द कमना स्टार्ट हो जाएगा और दो मिनट में तो पूरा खत्म ही खत्म हो जाएगा। ऐसे आपको रखना है, ढक्कन खोलना है और यहाँ से फोर्स करना है, ऑटोमेटिकली सेंट के डब्बे की तरह क्या होगा, ये निकलना स्टार्ट हो जाता है।
तो प्यारे दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपको इसी तरह अच्छा अच्छा दवाई के बारे में बताते जाएँगे जो आपको हमेशा अपने घर में रखना चाहिए। तो बाय बाय, फिर हम दूसरे वीडियो में मिलते हैं आपसे।